हेलो दोस्तों, वापस से एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि आप अपने वाईफाई के पासवर्ड को कैसे चेंज कर सकते हैं। आपके पास कोई भी कंपनी का फ़ोन हो, रेडमी का हो, रियलमी का हो, सैमसंग का हो, ओप्पो का हो, वीवो का हो, आप कोई भी कंपनी का mobile यूज करते हैं तो आप अपने mobile में वाईफाई के पासवर्ड को कैसे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपके पास अगर वाईफाई है तो आप अपने वाईफाई के पासवर्ड को कैसे चेंज कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग बिना समय गंवाए सीखते हैं कि किस तरीके से वाईफाई के पासवर्ड को चेंज किया जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर आ जाना है। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, मैं अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर आ गया हूं। आपको मैं पूरे बेसिक तरीके से बताऊंगा और स्टार्टिंग से बताऊंगा, ठीक है। तो होम स्क्रीन पर सबसे पहले आ जाना है। उसके बाद से दोस्तों आपको अपने सेटिंग को ओपन करना है। यहाँ पर देखिए आपको सेटिंग दिखाई दे रहा है ना, सेटिंग वाला ऐप दिखाई दे रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक कर दिया, क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका सेटिंग ओपन हो जाता है, मतलब कि सेटिंग का जो एप्लीकेशन है वो ओपन हो जाता है। और यहाँ पर आपको बहुत सारे सेटिंग से रिलेटेड ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको वाईफाई एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, लेकिन आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक नहीं करना है। आपको नीचे आना है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है पोर्टेबल hotspot वाला एक ऑप्शन मिलता है, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, hotspot वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। तो हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर आना है। देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है सेटअप पोर्टेबल hotspot, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर मेरा mobile का नाम दिखाई दे रहा है और यहाँ पर पासवर्ड लिखा हुआ है और मैंने यहाँ पर अपने पासवर्ड को हाइड करके रखा है। तो मुझे अपने पासवर्ड को चेंज करना है तो कैसे करेंगे? सबसे पहले तो हम अपने पासवर्ड को देखते हैं कि मैंने अपना पासवर्ड क्या छिपा कर रखा है, क्या बनाया है, ठीक है। तो इसको देखने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर एक आइकन, आई जैसा आइकन दिखाई दे रहा है ना, आपको इस वाले पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो पासवर्ड है वो यहाँ पर विजिबल हो जाता है, दिखाई देने लगता है, ठीक है। तो, तो मैंने अपना पासवर्ड क्या बनाया है, फैसल, बीच में स्पेस है, उसके बाद से अंसारी लिखा हुआ है, ठीक है। तो मुझे ये वाला पासवर्ड हटाना है, मैं चाहता हूँ कि इस पासवर्ड को हटाकर कोई दूसरा पासवर्ड यहाँ पर रखूँ, तो कैसे करेंगे? तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर दिया, उसके बाद से यहाँ से आपको आपको डिलीट कर देना है। तो इस तरीके से कट कर दीजिए, कट कर दिए। उसके बाद से जो भी आप पासवर्ड यहाँ पर रखना चाहते हैं, यहाँ पर लिख रहा है मिनिमम आपको आठ कैरेक्टर का पासवर्ड रखना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर रख देते हैं अपना पासवर्ड, अपने चैनल का नाम ही रख देते हैं मॉन्सल, उसके बाद से यहाँ पर रख देते हैं टेक। तो ये मेरा पासवर्ड हो गया, ठीक है।
आपको बीच में स्पेस नहीं देना। अगर आप स्पेस देते हैं तो वो भी आपको पासवर्ड में काउंट होता है। तो मान लीजिए कि मैं यहाँ पर स्पेस देता हूँ, तो मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पर स्पेस हो गया, तो ये भी आपको पासवर्ड में ही काउंट होता है। अगर आप स्पेस नहीं दीजिएगा लास्ट में तो आपका पासवर्ड मैच नहीं करेगा और ना ही आप वाईफाई यूज कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको इसको कट कर देना है। जो नाम लिखा हुआ है मोनसल, यहाँ पर बीच में स्पेस है तो आपको स्पेस देकर टैग लिख देना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने पासवर्ड को यहाँ से चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या होता है, यहाँ पर सही का साइन दिखाई दे रहा है ना, आपको इस पर क्लिक कर देना है, तब जाकर आपका पासवर्ड यहाँ पर सेट होता है। आपको यहाँ से hotspot में आना है, ये नहीं कि वाईफाई में चले जाइएगा, ये वाला ऑप्शन आपको ढूंढना है, पोर्टेबल hotspot, ठीक है ना, तब जाकर आपका पासवर्ड चेंज होता है। तो दोस्तों यही सिंपल सा एक तरीका होता है अपने hotspot के पासवर्ड को चेंज करने का। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए।